आज हम बनाएंगे mango kulfi. इस कुल्फ़ी को बनाने के लिए आपको कोई भी सांचा मोल्ड की ज़रूरत नहीं है। बिना सांचे मोल्ड के आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत टेस्टी कुल्फ़ी बनती है, मुंह में जाते ही घुल जाता है। और इसको बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस थोड़े ही चीज़ों में आसानी से बनाएं।
नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले इस जार में हम थोड़े से काजू डालेंगे। इसके बाद थोड़े से बादाम को डालेंगे। इसके बाद दो बड़े चम्मच चीनी को डालेंगे। दो हरी इलायची को डाल देते हैं, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर लिया है, इसको डालकर पीस लेते हैं। हम सारे चीज़ों को पीस कर महीन पाउडर बनाएंगे। सारे चीज़ों को पीस कर हमने पाउडर बना लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। अब हम रबड़ी बनाएंगे। उसके लिए हमने गैस पर कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में हम आधा लीटर फुल क्रीम दूध को डालेंगे। गैस को तेज करेंगे और इसको लगातार चलाते हुए उबाल लेते हैं। हम इसको चलाते रहेंगे जिससे कढ़ाई की तली में जले ना, क्योंकि दूध कच्चा है। दूध काफ़ी गर्म हो गया है। अब इसमें हम पिसा हुआ पाउडर डालकर मिलाएंगे। जो हमने मिल्क पाउडर चीनी को पीसा है, पूरे पाउडर को डाल देते हैं। अब इसको हम बराबर चलाते हुए रबड़ी बनाएंगे। इस तरह से अच्छे से मिला लेते हैं जिससे इसमें गुठली न बने, क्योंकि इसमें हमने मिल्क पाउडर डाला है, इस वजह से इसमें गुठली बन सकती है। इसको हम बराबर चलाते हुए मिला लेते हैं। इस कुल्फ़ी को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा गाढ़ा रबड़ी हम नहीं बनाएंगे, हल्का गाढ़ा रबड़ी बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादा गाढ़ा रहेगा तो ठंडा होने के बाद और जम जाएगा, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं पकाना है। अब ये रबड़ी बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं हमने इसको इतना गाढ़ा पकाया है। अभी ये पतला दिख रहा है, लेकिन ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। अब हम गैस को बंद करेंगे और कढ़ाई उतार कर नीचे रख देते हैं रबड़ी ठंडा होने के लिए। इसको हम पंखे की हवा में ठंडा करेंगे, बराबर चलाते रहेंगे जिससे इसमें मलाई न बने। कुल्फ़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर चार पके हुए आम लिए हैं। ये दशहरी आम है, इसी आम का हम कुल्फ़ी बनाएंगे। तो पहले इस तरह से आम को काट लेते हैं। इसके जो ऊपर का टोपी है इसको हम हटा देते हैं। अब आम के अंदर का गुठली निकालेंगे। उसके लिए हम एक चम्मच लेंगे। तो पहले चम्मच को डालकर कट लगाएंगे। हम चाकू से गुठली नहीं निकालेंगे क्योंकि चाकू नुकीला होता है, उससे आम कट सकता है। हमें आम नहीं काटना है, केवल गुठली निकालनी है। पहले चम्मच को घुमाते हुए गुठली को छुड़ा लेते हैं। इसके बाद पकड़ से खींचकर गुठली को निकाल लेते हैं।
आप देख सकते हैं कितने आसानी से गुठली निकल रहा है। इसी तरह से हम सभी आम का गुठली निकालेंगे। आम की गुठली निकालने के बाद इसको हम कप में रखेंगे। आप चाहें तो छोटे छोटे गिलास में रख सकते हैं। पूरे आम को हम इसी तरह से खाली करेंगे। ध्यान रहें, अगर आप इस तरह से कुल्फ़ी बना रहे हैं तो दशहरी आम लें, क्योंकि दशहरी आम में रेशा नहीं होता है। उस आम का गुठली आप आसानी से निकाल सकते हैं। पूरे आम का गुठली हमने निकाल लिया है। सारे गुठली में जो पल्प लगा है, इसको हम निकाल लेते हैं एक कटोरी में। थोड़े थोड़े आम का पल्प इसके अंदर डालेंगे। ज़्यादा नहीं एक एक चम्मच डालेंगे, क्योंकि इसके अंदर हमें रबड़ी को भरना है। जो पल्प बचा है, इसको आप ऐसे ही खा सकते हैं। यहाँ पर रबड़ी पूरी तरह से ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं, रबड़ी थोड़ा गाढ़ा और हो गया है। अब थोड़ा थोड़ा रबड़ी हम आम के अंदर भरेंगे। एक छोटा चम्मच लेंगे। इसी चम्मच से हम आम के अंदर रबड़ी को भर देते हैं, जिसे रबड़ी बाहर न गिरे। सभी आम में रबड़ी हमने भर दिया है। अब इसको हम ढक देते हैं। जो आम हमने काटा था, उसी से ढकेंगे। अब इसको हम रात भर के लिए फ्रिज में रखेंगे। रात भर में ये पूरी तरह से जम जाएगा। अगर दिन में रख रहे हैं तो सात से आठ घंटे लग जाएंगे, लेकिन रात भर में अच्छे से जम जाएगा। एक दिन के बाद आप देख सकते हैं जमकर पूरी तरह से टाइट हो गया है। ये बहुत ही ठंडा है, ऊपर से बर्फ़ जमा है। अब सभी आम को हम कप से बाहर निकालेंगे। इसके बाद हम काटेंगे। आम काटने से पहले इसको हम छीलेंगे। उसके लिए हमने यहाँ पर छीलनी लिया है। इसी छीलनी से आम का छिलका उतार लेते हैं। आप चाहें तो इसे चाकू से छील सकते हैं। आम काफ़ी ठंडा है तो इसको हम कपड़े से पकड़ेंगे, जिससे आसानी से छील सकें और आम फिसले ना, तो इसको हम कपड़े से पकड़ कर छीलेंगे। आम छीलने के बाद इसको हम काट कर दिखाते हैं। कुल्फ़ी हम जितना पतला पीस काटेंगे, खाने में उतना टेस्टी लगेगा। तो इस तरह हम पतला पतला पीस काट लेते हैं। इसी तरह से हम सभी आम को छील कर काटेंगे। काटने के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया mango kulfi बना है। वैसे तो आपने mango आइसक्रीम ज़रूर खाया होगा, क्योंकि mango आइसक्रीम सभी को पसंद आता है, लेकिन उससे भी बढ़िया ये mango kulfi होता है। इसको बनाने के लिए आपको सांचा मोल्ड की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से बहुत ही आसानी से कुल्फ़ी आइसक्रीम बना सकते हैं। यह कुल्फ़ी बनाना बहुत ही आसान है, बहुत जल्दी से बन जाता है। बस आधा किलो दूध और आधा किलो आम में पूरे परिवार के लिए आप बना सकते हैं। तो आप इस तरह से mango kulfi बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। इसको बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे।